आरजेडी की राष्ट्रीय अध्यक्ष, पूर्व मुख्यमंत्री और पूर्व रेल मंत्री lalu प्रसाद यादव की पत्नी और Bihar की पूर्व मुख्यमंत्री रह चुकी rabrhi Devi के आवास पर आज सोमवार को सुबह CBI की टीम पहुंच गई। rabrhi Devi के समर्थकों ने इसे बदले की भावना से की जा रही कार्यवाही बताया है। उन्होंने कहा है कि भारतीय जनता पार्टी के द्वारा राजनीतिक समीकरण को बनाने के लिए यह कार्यवाही की जा रही है। हालांकि जनता इस बात का पूरा जवाब देगी। जमीन घोटाला मामले में पूछताछ के लिए CBI पहुंची है। cbi rabri Devi से जमीन के बदले नौकरी केस में पूछताछ करने की कार्रवाई कर रही है। सूत्रों ने बताया कि इस केस में lalu प्रसाद यादव और rabrhi Devi, उनकी बेटी मीसा भारती समेत चौदह लोग आरोपी हैं। पंद्रह मार्च को lalu yadav, उनकी पत्नी rabrhi Devi और बेटी मीसा भारती को कोर्ट में पेश होने के लिए कहा गया है, जिसमें CBI की टीम पहुंची बताई जा रही है। rabrhi Devi विधान परिषद जाने की तैयारी कर रही थीं। अगर बात करें राष्ट्रीय जनता दल के समर्थकों की तो उनका कहना है कि lalu प्रसाद यादव सिंगापुर से लौटे हैं, उनकी थोड़ी सी सक्रियता बढ़ी और एक कार्यक्रम में उन्होंने जनता को संबोधित क्या कर दिया, इसके बाद केंद्र सरकार भयभीत हो गई। Bihar में सब लोग होली की तैयारी में लगे हैं और भाजपा वाले CBI की टीम भेजी है। वह कह रहे हैं कि संस्थाओं का दुरुपयोग किया गया है। 2024 के चुनाव में जनता इसका माकूल जवाब देगी। जैसे ही राष्ट्रीय जनता दल के समर्थकों को यह जानकारी लगी कि CBI की टीम rabrhi Devi के आवास पर जांच करने के लिए पहुंची है, वैसे ही rabrhi Devi के आवास के बाहर राष्ट्रीय जनता दल के समर्थकों की भीड़ इकट्ठा हो गई और वहां पर उन्होंने नारेबाजी करना शुरू कर दिया। समर्थकों का कहना है कि मोदी सरकार lalu प्रसाद यादव और तेजस्वी यादव से डरी हुई है, जिसके कारण से यहां CBI को भेजा गया है। राष्ट्रीय जनता दल के विधायक ने कहा कि lalu परिवार को टॉर्चर करने, धमकाने और सरेंडर के लिए CBI की टीम वहां भेजी गई है। गृह मंत्री अमित शाह पर निशाना साधते हुए कहा कि lalu और तेजस्वी किसी कीमत पर झुकने वाले नहीं हैं। जनता 2024 में जवाब देगी। फिलहाल CBI अपना काम कर रही है।